आज मैं त्यौहार स्पेशल besan ki barfi बना रही हूँ। besan ki barfi घर पे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं और खाने में ये बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसे आप महीनों रख कर खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगी। अगर इसमें दूध और मावा डालेंगे तब जल्दी ख़राब हो जाएगी। कितनी बढ़िया बर्फ़ी बनी है। हलवाई से अच्छी बर्फ़ी आप घर पे बना सकते हैं, क्योंकि घर पे हम बिल्कुल अच्छी क्वालिटी के सामान इस्तेमाल करते हैं, इसलिए मिठाई बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए इस मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं गैस पे रख ले रहा हूँ कढ़ाई और इसमें डाल दे रही हूँ चार चम्मच सूजी। बारीक वाली सूजी है, आपके पास मोटी वाली हो या बारीक वाली हो, कैसे भी है चल जाएगी। इस मिठाई में दोनों तरह की सूजी चल जाती है। तो मैं चार चम्मच ली हूँ, नॉर्मल चम्मच है जिससे खाना खाते हैं। और इसे मैं लगातार चलाते हुए धीमे आंच पर पाँच मिनट तक भूनूँगी। हल्का सा कलर इसका चेंज हो चुका है, पाँच मिनट हो गया भूनते। अब मैं इसमें डाल दूँगी घी। मैं आधा कप घी ली हूँ, लगभग 125 ग्राम। आप घी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं एक कप भर के इसमें बेसन डाल दे रही हूँ। बेसन और सूजी लेकर लगभग 150 ग्राम है, 150 ग्राम है दोनों मिलाकर। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इसे भूनूंगी। जब इसमें धीमे धीमे प्यारी सी खुशबू आने लगेगी तब हम इसे नीचे उतार लूँगी। लगातार चलाते जाएंगे, लो फ्लेम पर भूनेंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी। बेसन भून भी जाएगा, ज़्यादा कलर भी नहीं चेंज होगा। काफ़ी भरभरा हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। और इसमें खुशबू भी आने लगी है बहुत प्यारी सी। आप कोई भी मिठाई बनाएं, धीमी आंच पर भूनेंगे, चाहे बेसन की हो सूजी की हो, तो बहुत अच्छी खुशबू आती है। धीमी आंच पर भूनने पर अच्छे तरीके से भुन जाती है, इसलिए मिठाई टेस्टी बनती है। अभी हमारा बेसन काफ़ी घी छोड़ने लगा, आप देख पा रहे होंगे गीला लग रहा है। जब बेसन भुन जाता है तो घी छोड़ने लगता है। एक चम्मच घी मैं और डाल दी हूँ जो बचा कर रखी थी। बस एक चम्मच घी डाली और नहीं डालूँगी। बेसन काफ़ी गीला हो चुका है। अगर आपको घी पसंद हो तो और डाल सकते हैं। अब मैं इसमें दो चम्मच दूध डालूँगी ताकि हमारी बर्फ़ी बिल्कुल दानेदार बने। दूध डालने से दाना बनता है बहुत अच्छा। एकदम गीला हो गया बेसन, आप देख पा रहे होंगे, और बहुत प्यारी सी खुशबू आ रही है। रूम टेम्परेचर पर दूध है, पहले का उबला हुआ है। जैसे दूध पड़ता है वैसे बेसन में एकदम घुल जाता है और दाना बन जाता है, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है बर्फ़ी। एक चम्मच और डाल दे रही हूँ।
बस और दूध नहीं डालूँगी, अच्छे तरीके से पहले मिला ले रही हूँ, बेसन भरभरा हो जाए। ये देखें, दूध को सोख लिया है, एकदम भरभरा हो गया है बेसन। मैं नीचे उतार ली हूँ और दूसरी कढ़ाई रखी हूँ चाशनी बनाने के लिए। जिस कप से मैं बेसन ली थी, उसी कप से आधा कप मैं चीनी ली हूँ। लगभग सौ ग्राम चीनी है और चीनी के आधा पानी डाल दे रही हूँ। मीठा अपने हिसाब से थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं। मीठा कम पसंद करते हो तो इसमें से थोड़ी सी चीनी निकाल लें एक दो चम्मच। अगर ज़्यादा पसंद करते हो तो एक दो चम्मच डाल लें। वैसे इतना मीठा परफेक्ट है, ना कम ना ज़्यादा। अब मैं चाशनी चेक करके दिखा रही हूँ। एक तार की चाशनी चाहिए। ऐसे आप लगाएँ उंगली में, देख पा रहे होंगे। एक तार बन रहा है, चाशनी परफेक्ट है। जो बेसन मैं नीचे उतार कर रखी हूँ, इसमें एक चौथाई कप मैं नारियल का बुरादा डाल दे रही हूँ। सूखे नारियल का बुरादा है और इलायची पाउडर डाली हूँ। चार इलायची कूट ली मैं, उसका पाउडर डाल दी हूँ। अगर आपको टेस्ट अच्छा लगता हो तो डाल दें, ना अच्छा लगता हो तो ना डालें। और नारियल का बुरादा भी ऑप्शनल है। अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ। मिलाने के बाद चाशनी मैं इसमें डाल दूँगी। अभी मैं गैस पर नहीं रखी हूँ, आप देख पा रहे होंगे, वैसे गैस पर रखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अच्छे तरीके से मिलाऊँगी, जैसे ही चाशनी ठंडी होगी धीरे धीरे जमने लगेगी। अगर आपको ऐसा लगे कि गीला है, बर्फ़ी ढंग से जमेगी नहीं तो एक दो मिनट के लिए गैस पे पका सकते हैं। मैं चाशनी परफेक्ट बनाई हूँ, हिसाब से, इसलिए हमें गैस पे रखना नहीं, पकाना नहीं पड़ेगा। अभी आगे दिखाऊँगी, जैसे जैसे ठंडा होगा ये मिक्स, वैसे गाढ़ा होते जाएगा। इस मिठाई को बनाने के लिए आप अपने घर की एक कटोरी ले लेंगे, उसी से सब सामान लेंगे तो मिठाई परफेक्ट बनेगी। अब ये मिक्स काफ़ी गाढ़ा हो गया है, थोड़ा और ठंडा करूँगी तब इसे मैं जमाऊँगी। अगर आप चाहें तो अभी किसी बर्तन में रख दें, जम जाएगी। थाली में या जिसमें आप जमाना चाहते हो, बढ़िया जम जाएगी बर्फ़ी। तीन चार मिनट के लिए मैं और छोड़ दी और गाढ़ा हो चुका है मिक्स। ये बर्फ़ी कड़ी नहीं होती है, जब चाहें तब इसकी पीस काट सकते हैं आप। ऐसे थोड़ा सा मैश कर दे रहा हूँ और सॉफ्ट हो जाए। आप एक कटोरी से लेंगे, एक कटोरी बेसन लेंगे, आधी कटोरी चीनी लेंगे, घी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, मिठाई बढ़िया बनेगी, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब मैं एक केक टिन ले ली हूँ, इसमें थोड़ा सा घी लगा दे रही हूँ, बटर पेपर नीचे फैला दी हूँ ताकि हमारी बर्फ़ी का मिक्स इसमें चिपके ना। आप थाली में भी सेट कर सकते हैं। अब इसे पलट कर बराबर कर दे रही हूँ, एकदम चिकना कर दूँगी। इसे थोड़ा सा दबाव देंगे ना, बढ़िया से जम भी आएगी। इसे आधा घंटे के लिए छोड़ दूँगी, उसके बाद चाहे जब चाहे तब इसकी पीस काट सकते हैं। बर्फ़ी ये कड़ी नहीं होती है, बस मिक्स ठंडा हो जाए बस। अभी गर्म है, गरम गरम में काटेंगे तो ज़्यादा सॉफ्ट है ना, तो टूट जाएगी।
अब बारीक कटा हुआ बादाम इसके ऊपर लगा दे रहा हूँ। आप काजू बादाम अपनी इच्छा अनुसार जो चाहें लगा सकते हैं। थोड़ा सा प्रेस कर दे रही हूँ ताकि इसमें फिक्स हो जाए, बाहर न निकले। अब मैं आधा घंटे के लिए छोड़ दे रहा हूँ, फिर पीस काट के मैं आपको दिखाऊँगी। अब आधा घंटा हो चुका है, थोड़ा सा टाइट हो गई है। मैं ऐसे निकाल ले रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे कितना बढ़िया बर्फ़ी जमी हुई है। मैं इसमें कोई कलर नहीं ऐड करी हूँ, बिना कलर के बनाई हूँ। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हूँ, अभी तक सब्सक्राइब ना किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। मैं पीस काट ले रहा हूँ, थोड़ा छोटी या बड़ी अपनी इच्छा अनुसार बर्फ़ी के पीस काट सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ के काट रही हूँ। कितना सॉफ्ट है आपको दिख रहा होगा, काटने से ही लग रहा है बिल्कुल सॉफ्ट है बर्फ़ी। ये देखिए मैं अभी निकाल के दिखा रही हूँ कितना बढ़िया पीस कटी है। एक बार मेरे कहने से इस तरीके से आप बर्फ़ी बनाएं रक्षाबंधन पर या दिवाली पर, आपको बहुत पसंद आएगी, पूरे परिवार को पसंद आएगी। सारी पीस मैं निकाल ले रही हूँ। अगर आप अपने मेहमानों को खिलाएंगे बर्फ़ी जब आएंगे त्यौहार में, अगर बोल दोगे कि बर्फ़ी मैं बनाई हूँ तो उन्हें यकीन नहीं होगा, आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। बोलेंगे इतनी अच्छी बर्फ़ी आप घर पे बना लेती हो। एक बार अगर आप बनाएंगी ना, कभी भी मार्केट से नहीं खरीदेंगे, भूल कर नहीं खरीदेंगी आप। घर पे अच्छी क्वालिटी का सामान इस्तेमाल हम लोग करते हैं, इसलिए ज़्यादा टेस्ट होता है, कोई भी मिठाई हो। तो मेरी बर्फ़ी तैयार हो गई, आप कब बना रहे हैं? इसके ऊपर मैं पिस्ता लगा दे रही हूँ अच्छे लुक के लिए। आपकी ये बेसन की बर्फ़ी कैसे बनी, अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, देखें कैसे टूट रही, एकदम सॉफ्ट है। ये देखें एकदम नरम है बर्फ़ी। मैं हाथ से दबा कर दिखाऊंगी, ना तो सूखी है ना गीली, अच्छा टेक्सचर आया हुआ है। एक बार आप ज़रूर बनाएं बेसन की बर्फ़ी, आप बहुत अच्छी बना लेंगे।